नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। सियासत एक ऐसी सी है कि पॉलिटिकल पार्टियां वोट बैंक के लिए कुछ भी करती हैं और लगातार हम आपको दिल्ली की जो गतिविधियां थी, पॉलिटिकल गतिविधियां, अनशन और धरने की राजनीति, लगातार हम इस खबर पे आपके साथ बने थे, लगातार अपडेट दे रहे थे आपको। उधर arvind kejriwal अनशन पे बैठे हुए थे अपने मंत्रियों के साथ, इधर bjp के विधायक बैठे हुए थे। उसके बाद अंततः ये पूरा मामला ख़त्म होता है, आईएएस अफसर जो हैं वो तैयार होते हैं मीटिंग के लिए, काम पे वापस आने के लिए, और सब कुछ फिर से ऐसा महसूस होता है कि सब कुछ सामान्य हो गया, अब दिल्ली में काम होगा। लेकिन दिल्ली की राजनीति, सियासत जो है दिल्ली की, वो धरना और अनशन से उठ के अब प्रदर्शन पे आ गई है। जी हाँ, मनीष सिसोदिया ने कहा है कि एक तारीख से आम आदमी पार्टी bjp के खिलाफ सड़क पे उतरेगी, केंद्र सरकार के खिलाफ सड़क पे उतरेगी। उनकी मांग होगी कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाए। पूर्ण राज्य के दर्जे को लेके जहां आम आदमी पार्टी सड़क पर उतरने की बात कर रही है, वहीं bjp लगातार पानी और बिजली के मसले को लेके आम आदमी पार्टी को घेरती हुई नजर आ रही है। और उसके बाद bjp ने भी ये कहा है कि हम भी सड़क पे उतरेंगे बिजली और पानी को लेके। इस पूरे मामले में आम आदमी पार्टी सड़क पे उतर गई, bjp भी सड़क पे उतर गई, तो congress कहाँ पीछे रहने वाली थी। congress ने कहा कि हम भी सड़क पे उतरेंगे, प्रदर्शन करेंगे सरकार के खिलाफ, सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे कि arvind kejriwal जो हैं वो दिल्ली को संभालने के लायक नहीं है। जो मेन मुद्दा है बिजली और पानी का, कुछ इलाके दिल्ली के जहाँ पे पानी और बिजली नहीं पहुँच पा रही है, वहाँ इस मसले से हट के वो अलग मांगे कर रहे हैं कि पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाए, अनशन कर रहे हैं, धरने पे जा रहे हैं और अब रोड शो करेंगे, प्रदर्शन करेंगे। तो इन चीज़ों को लेके congress ने कहा है कि हम भी सड़क पे उतरेंगे और सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। लेकिन साथ ही congress ने कहा कि हम सिर्फ आम आदमी पार्टी के खिलाफ नहीं, हम bjp के खिलाफ भी प्रदर्शन करेंगे ताकि bjp हर मसले पे, दिल्ली के हर मसले पे सियासत करती हुई नज़र आ रही है। आपने भी देखा होगा कि हमने आपको पहले शुरू से अवगत कराया इन चीज़ों से कि आम आदमी पार्टी के मंत्री और मुख्यमंत्री धरने पे बैठते हैं तो सचिवालय में bjp भी धरने पे बैठती है। congress इस पूरे मुद्दे पे खुद को कहीं पीछे महसूस कर रही थी और अब जब सड़क पे धरने की बात आई, सड़क पर प्रदर्शन की बात आई, तो congress ने कहा कि मैं भी पीछे नहीं रहने वाला और हम भी प्रदर्शन करेंगे और दोनों के खिलाफ करेंगे, आम आदमी पार्टी के खिलाफ भी करेंगे और bjp के खिलाफ भी करेंगे कि ये हर मुद्दे पे पॉलिटिक्स कर रहे हैं और arvind kejriwal जो हैं वो दिल्ली को संभाल नहीं पा रहे हैं तो वो इस्तीफा दें। ये तमाम मुद्दे हैं, लेकिन सवाल वही खड़ा होता है कि धरने की राजनीति, प्रदर्शन की राजनीति से दिल्ली के लोगों का क्या फ़ायदा है? दिल्ली के लोगों के लिए क्या बिजली पानी सही से मिल रहा है?
क्या प्रशासनिक कार्य सही से हो रहा है? क्या दिल्ली ने जिस काम के लिए मुख्यमंत्री को चुना था, एक ईमानदार छवि के मुख्यमंत्री को चुना था, या फिर दिल्ली ने जिस काम के लिए वोटिंग की थी, क्या उन्हें वो चीज़ पूरी हो रही है? ये तमाम मुद्दे हैं, ये तो आपको डिसाइड करना। और सवाल भी हम आप पे छोड़ते हैं कि क्या दिल्ली इस राजनीति से, जो धरने की और अनशन की राजनीति है, दिल्ली को क्या फ़ायदा हो रहा है और दिल्ली वालों को क्या फ़ायदा हो रहा है। देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरें हम फेसबुक और यूट्यूब के जरिए आप तक पहुंचाते रहते हैं। हमारा ये वीडियो अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।